India पर। आगे बढ़ते हैं। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने ऐलान किया है कि दिल्ली में ऑक्सीजन प्लांट लगाए जाएंगे, वो भी 44 महीने के अंत तक ये 44 ऑक्सीजन प्लांट लगाए जाएंगे, जिनमें फ्रांस से 21 ऑक्सीजन प्लांट मंगवाए गए हैं, जबकि बैंकॉक से 18 ऑक्सीजन टैंकर्स, क्रायोजेनिक टैंकर्स जो हैं वो इंपोर्ट किए जाने वाले हैं, जिनसे कोरोना से जंग लड़ने में मदद मिलेगी।
अगले एक महीने के अंदर दिल्ली में हम 44 ऑक्सीजन के प्लांट्स लगाने जा रहे हैं, 44। इसमें 8 प्लांट्स केंद्र सरकार लगा रही है, वो कुछ बीच में डिले हो गया था जो भी कारण रहे, लेकिन अब उम्मीद है कि 30 अप्रैल तक ये शायद 8 प्लांट्स लग के तैयार हो जाएंगे और 36 प्लांट्स ऑक्सीजन के दिल्ली सरकार लगा रही है, जिसमें से मैंने बताया जैसे आपको 21 प्लांट्स फ्रांस से आ रहे हैं और बाकी 15 प्लांट्स हमारे देश के हैं। तो 36 ऑक्सीजन के प्लांट्स अगले एक महीने के अंदर दिल्ली सरकार लगा रही है। इन 44 प्लांट्स को अलग-अलग अस्पतालों में जब लगाया जाएगा तो उससे ऑक्सीजन की सप्लाई काफ़ी इम्प्रूव होगी। फ्रांस से हम लोग 21 ऑक्सीजन के प्लांट इंपोर्ट कर रहे हैं। रेडी टू यूज़ प्लांट्स हैं ये और आ, तुरंत इनका इस्तेमाल शुरू किया जा सकता है। आ, इससे भी इनको 21 ऑक्सीजन के प्लांट्स को अलग-अलग अस्पतालों में लगा देंगे तो उन अस्पतालों में ऑक्सीजन की कमी दूर करने में हम लोगों को मदद मिलेगी।
तो ऑक्सीजन के प्लांट्स तो लगेंगे ही, 44 प्लांट्स लगेंगे, लेकिन साथ ही क्रायोजेनिक टैंकर्स को भी इंपोर्ट किया जा रहा है, वो भी बैंकॉक से। और अरविंद केजरीवाल ने सेंटर से मदद मांगी है, ये कहा है कि आप ये परमिशन दें कि एयरफोर्स के विमानों का प्रयोग हम कर सकें इन 18 टैंकर्स को भारत लाने।
चारों तरफ टैंकरों की कमी है, ऑक्सीजन तो फिर भी इधर-उधर मिल जाती है लेकिन टैंकरों की बहुत कमी है। तो दिल्ली सरकार ने बैंकॉक से 18 टैंकर इंपोर्ट करने का निर्णय लिया है। ये टैंकर कल से आने चालू हो जाएंगे और केंद्र सरकार से हमने इसके लिए एयरफोर्स के प्लेन्स देने के लिए रिक्वेस्ट किया। उनका काफ़ी सकारात्मक रवैया रहा है, बातचीत चल रही है और मैं पूरी उम्मीद करता हूँ कि बातचीत सफल रहेगी। केंद्र सरकार का भी पूरा सहयोग मिल रहा है इसमें।
प्रियंका।